पर मौझूद हैं स्वामी सुमेदान सरसोती नजर आ रहे हैं और उनके साथ अलग लग जगों से पदा रहे हुए पिठादीश्वर संत सनतन की परंपरा और हमारे देश की अगर रिवाज और रवायत को देखे तो इनका भी बहुत ज़ादा महत्व हो जाता है और इनको अमंतरित करना या अपने आप में एक संदेश देना है की भारत को अगर आगे लेकर जाना है तो सनातन का सम्मान करना होगा संतों को साथ लेना होगा संतों के आश्रवात की हमेशा जरूरत होती है राजस्थान सरकार की जो अब एक नई भूमी का देखने में सामने आएगी तो पिर संतों का भी उसमें महत्पूर्ण योगदान होगा उनके मारदर्शन की जरूरत होग और उनके सम्मान को जिस तरह से यहां पर पेश किया गया है आमंत्रित करके वो भी बेहद खास यहां पर होने वाली हैं और देखिए जिसका जिक्र यहां पर हम कर रहे हैं अगर टीवी स्क्रीन पर हमारे दर्शक देखें यहां गजेंडर सिंग्, शेखाward, केंद्रियमंत्री और पूर मुक्हें मंत्री अशोग गहलोत की तस्वीर और कैलाश चौधरी भी वहाँ पर खड़े हुए लेकिन जो गुफतबू हो रही होगी तो क्या चर्चा हो रही होगी और ये चर्चा तो क्या हो रही होगी ये खुद ही जाने लेकिन उनके चेहरे के मुस्कान बता रही है कि दोनों मिले तो बड़े अधब से मिले मैं अगर निरंजन जी का ओडियो आप आएगा हमारे साथ सूडियो में जुड़े हैं तो निरंजन जी से बात करूँगा दिरंजन जी आउडियो आपका अप होगा तुझा बताईगा हम और भीमन तो कयास लगा ही रहे हैं ये क्या बात्चीत हो रही होगी देखिए रविंदर जी निश्चित रूप से मैं एक चीज आपको बताना चाहरा हूँ असोग गैलो जी आज की तारिख में कांगरेस के उन चंद नेताओं में से हैं जो आप ये मान के चलिए उस परंपरा का निर्वेहन कर रहे हैं कि चाए आप सत्ता में हो चाए आप प पोदी जी जब राजस्तान केंप करते थे राजस्तान केंदर जब रहलिया करते थे उस टाइम असोग गैलो जी उनके साथ सामिल होते थे यानि कि सरकारी कारी करोमा में पिछले दो चार पांच सालों से हमने ये देखा है कि जो चाए बंगाल में हमने देखा चाए वसंद इस बीच केशव प्रसाद मौरे उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री भी यहां पर आये हुए हैं और स्वागत किया गया यहां पर पूर मुख्यमंत्री अशोग गहलोत की तरफ से उनका तो इस मंच पर अब धीरे-धीरे करके सभी महमानों के आने का सिल्सला उनके विर चुके हैं और देखे यहां नितिन गड़करी का जो राजस्थानी साफा और पगड़ी होती है उसके साथ स्वागत भवे तरीके से किया गया पूलों के गुल्दस्ते के साथ स्वागत किया अगर यहां से यही मान कर चला जाए कि सीधा एरपोर्ट से अब रवाना होंगे अलबर्ट हॉल के इन जो शवाद गरेंट समहर उस्थाल है क्योंकि अब जादा वक्त नहीं बचा है और बारा बजगर दस मिनट का वो वक्त क्योंकि बारा बजगर तीन चार मिनट तो ही चुके हैं अब कभी भी अगले पांट साथ मिनट के अंदर प्रदान मंतरी पर पर पहुंचेगा और जो तस्वीरें देखे दो बहुत महत्पूर्ण तस्वीरें हैं यह आपनो राजस्तान इसे ही करते हैं और अशोक गयलोत अक्सर कहा करते थे मैं थांसों दूर नहीं जब सुंद्रा राजी ने शपत ली थी मुझे याद है तब भी अशोक गयलोत यहाँ पर पहुंचे थे और आज जब भजनलाल शर्मा बारतिय जन्रता पार्टी के मुख्यमंतरी के तौर पर शपत ले रहे हैं तब भी अशोक गयलोत यहाँ पर मौजूद है जी हाँ बिलकुल और यह हमने पूछा भी था पहले राज्कबार शर्मा से उन्होंने अप अतनी तरीके से जानकारी किया था यही कहा था कि पूर मुख्यमंतरी अशोक गयलोत उसमें शिर्कत करेंगी और कौन से कॉंग्रेस यहाँ पर आएंगे अच्छा रोशन का रुक करते हैं स्टेट हैंगर पर मौजूद हैं क्योंकि प्रधान मंतरी कुछी देर बाद पर पहुंचने वाद